आत्मवंदन सभी को स्वागत है आप सबका Sujok with Manju में। फ्रेंड्स, गर्मी में जो सबसे ज़्यादा दो टाइप की प्रॉब्लम्स होती हैं, या तो diarrhoea या फिर डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन की हम बात कर चुके हैं, आज हम बात करेंगे diarrhoea की, जिसमें कि उल्टी और दस्त लगते हैं, यानी कि वॉमिटिंग और लूज मोशन होते हैं। अब देखिए, जब आपको उल्टियाँ लग रही हैं या दस्त लग रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आपके पेट में कोई गंदगी है जिसको हमारा शरीर बाहर निकालना चाहता है, यानी हमारा शरीर खुद ही अपनी क्लीनिंग कर रहा है। अब कुछ लोगों का तो क्या होता है कि जैसे ही उनको उल्टी और दस्त की प्रॉब्लम हुई और वो फट से दवाई लेके उस गंदगी को वहीं दबा देते हैं, और वो गंदगी आज नहीं कुछ टाइम बाद, कुछ साल बाद एक बड़ी बीमारी का रूप लेकर आती है। तो फ्रेंड्स, इस गंदगी को हमें वहीं नहीं दबाना है, पहले हमें उस गंदगी को बाहर निकलने देना है। लेकिन इतना भी हमें वेट नहीं करना है कि हमें प्रॉब्लम हो जाए, कि शरीर में पानी की कमी हो जाए या इतनी वीकनेस आ जाए कि व्यक्ति उठ ही ना पाए। तो जब एक बार वो गंदगी निकल जाती है और जब सिर्फ पानी पानी ही बाहर निकलता है, गंदगी पहले निकल चुकी है, सिर्फ जब पानी बाहर निकल रहा है उस समय में या उससे पहले हमें करना क्या है कि एक तो व्यक्ति को पानी की कमी नहीं होने देना है, उसको पानी देना है, नारियल पानी देना है, नमक और चीनी का घोल देना है या ओ आर एस के पाउच देने हैं पानी में मिक्स करके, पानी की बिल्कुल कमी नहीं होने देना। दूसरा, उस पेशेंट को, अब चाहे वो बच्चा है, बड़ा है, बुजुर्ग है, कोई भी है, उसको आप हल्का खाना देंगे। अब हल्का खाना जो डाइजेस्ट हो पाए, एक तो साथ में आप खिचड़ी और खिचड़ी के साथ में आप दही देंगे। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कि हमारे पेट के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो खिचड़ी आप जो बनाएंगे वो बिल्कुल पतली खिचड़ी होगी, हैवी नहीं हो, थिक नहीं हो, उसमें छोंक वगैरह नहीं लगाना, बिल्कुल सिंपल आपको पतली सी खिचड़ी चावल और मूंग की वो बनाकर खिलानी है। भले ही पेशेंट दो चम्मच चार चम्मच जितना उसका मन है वो खाए, ज़बरदस्ती नहीं करनी है, लेकिन थोड़ी-थोड़ी देर में हमें हल्का कुछ ना कुछ उसको देना है। अब ये होता क्यों है? देखिए, अब गर्मी का टाइम है और उस टाइम में अगर हम ज़्यादा हैवी खा लें, हैवी मीन्स कि जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम इस मौसम में उसको डाइजेस्ट ना कर पाए, वही हमारे लिए हैवी है। अब जो डाइजेस्ट कर लेता है उसके लिए वो हैवी नहीं है, लेकिन इस मौसम में डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो हैवी खाना मीन्स कि बाहर का तला भुना या फिर कोई जंक फूड इस टाइप का खाना डाइजेस्ट ना कर पाए और पेट में इन्फेक्शन हो जाती है, जिससे कि हमें उल्टियाँ और दस्त लगते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रीज़न और ये उपाय मुझे लगता है कि हर किसी को पता ही होंगे। जो आज मैं बताने आई हूँ वो है हमारे एक्यूप्रेशर पॉइंट।
जब हमें ये प्रॉब्लम होती है तो ये जो हमारे घरेलू उपाय हैं, इनके साथ साथ हम अपने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स का भी ट्रीटमेंट देंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो देखिए ये जो हमारी मिडल फिंगर है, ये मिडल फिंगर है, इस पर मैंने एक ये डॉट लगाई है, ब्राउन कलर की डॉट लगाई है। यहाँ पर हमें पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट का हमें प्रेशर देना है। ये देखिए इस डॉट पर ये डॉट लगाई है हम, जो हमारा अपर फैलिंग होता है ना, उसमें जो बिल्कुल सेंटर में जो पॉइंट होता है, हल्का सा एक उभरा हुआ पॉइंट मिलेगा आपको, तो वहां पर मैंने ये डॉट लगाई है। आपको ये डॉट लगानी नहीं, ये कलर नहीं लगाना है, वो मैंने जस्ट आपको दिखाने के लिए लगाया है। तो इस पॉइंट पर हम ऐसे प्रेशर देंगे। जैसे ही आप इसको दबाएंगे, आपको हल्का दबाने पर ही तेज पेन होगा। ये देखिए ऐसे जब आप ये दबा रहे हैं तो आपको पेन होगा। ये आप चार से पाँच मिनट तक करेंगे। ये किया। उसके बाद हमारा अगला पॉइंट है, हम अपनी इस मिडल फिंगर को जब पाम पर फोल्ड करेंगे, जहां पर वो टच करती है, ये देखिए, ये यहाँ पर ये टच किया, यहाँ पर भी मैंने एक ब्राउन कलर का एक डॉट लगाया है बड़ा सा। ये डॉट आपको लगाना है, ब्राउन कलर से आपको डॉट लगानी है। उसके बाद आप ऐसे इसको प्रेशर देंगे, ये ये प्रेशर देंगे ढाई से तीन मिनट। उसके बाद आप एंटी क्लॉकवाइज इस पर प्रेशर देंगे, ये ऐसे मसाज देंगे, ये आप इस पर मसाज देंगे। ये हो गया। उसके बाद हमारी आती है कलर थेरेपी। हमारी जो ये लिटिल फिंगर है, लिटिल फिंगर का जो टॉप जॉइंट है, देखिए मैंने इस पर येलो कलर से एक ऐसे सर्कल बनाया हुआ है। ये इसके टॉप जॉइंट पर मैंने सर्कल बना दिया। ये भी आपको करना है। ये इसका मतलब होता है कि बहती हुई चीज़ को रोकना। जो हमारा येलो कलर है वो फ्लोइंग चीज़ को जो फ्लो कर रही है उसको ये रोकता है, तो उल्टी और दस्त को ये रोकेगा, ये वाला पॉइंट। और फिर इसको हमने ऐसे ट्विस्ट भी करना है, ये ऐसे, ये हमें थर्टी सेकेंड्स के लिए करना है। फ्रेंड्स, ये जो मैंने तीन पॉइंट्स बताए हैं ये आपको दोनों हाथों में करने हैं। मैं आपको एक हाथ में करके बता रही हूँ, ये आपको दोनों हाथों में करने हैं। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये हमारा प्रेशर पॉइंट्स हो गया और हमें पॉइंट पता चल गए, कलर थेरेपी हो गई। अब हम करेंगे हमने लिया एक, देखिए ये पेपर टेप। पेपर टेप पर मैंने बियोल मैग्नेट लगाई है। बियोल मैग्नेट छोटे छोटे से मैग्नेट्स होते हैं, ये एक तरफ से वाइट और एक तरफ से येलो होते हैं। तो हम इनको इस तरह से लगाएंगे कि जो ये वाइट कलर है इसका, ये देखिए, ये हमारे पॉइंट को टच करें, यानी हमें पॉइंट को सडेट करना है, उसकी एनर्जी को कम करना है। एनर्जी बढ़ी हुई है तो ही तो वो सारा बाहर निकल रहा है, हमें एनर्जी को सडेट यानी कि कम करना है। तो इसको हम बियोल मैग्नेट को अपनी मिडल फिंगर के इस टॉप वाले पॉइंट पर लगाएंगे। ये देखिए, ये हमने इसको लगाकर छोड़ दिया। अब हमारा जो ये हथेली वाला पॉइंट है, इस पर हम लगाएंगे एक चक्रा मैग्नेट। ये देखिए, इसको भी हमने सर्जिकल टेप पर लगाया है चक्रा मैग्नेट। ये चक्रा मैग्नेट भी एक साइड से वाइट और एक साइड से येलो होते हैं। जब हमें एनर्जी को बढ़ाना होता है तो हम येलो साइड को पॉइंट से टच कराते हैं। जब हमें एनर्जी को घटाना होता है तो वाइट साइड को हम पॉइंट से टच कराते हैं। तो अब हमें, क्योंकि हमें एनर्जी को सेडेट यानी कि कम करना है, तो चक्रा मैग्नेट का ये वाइट कलर मैं यहाँ पर लगाऊंगी। ये देखिए अपने पाम पर। ये हमें कलर थेरेपी भी करनी है, हमें प्रेशर पॉइंट भी करना है, प्रेशर भी देना है और हमें ये मैग्नेट्स भी लगाने हैं। ये देखिए, अब एक बात और, जब हमें ये लूज मोशन और वॉमिटिंग होती है तो गैस बनती है पेट में, स्टमक के थोड़ा सा ऊपर सेंटर में आपको क्या फील होगा, जैसे कोई बड़ा सा गोला बना हुआ है और जैसे वो गोला घूमता है आपको पेट में दर्द होता है। वो गोला गैस का गोला है। तो अब उसके लिए कि गैस भी रिलीज हो जाए और पेन भी ना हो, उसके लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए जो हमारी ये रिस्ट क्रीज होती है, ये हथेली के यहाँ ये जो जोड़ है इसको हम रिस्ट क्रीज बोलते हैं। इससे हम तीन फिंगर लेंगे। तीन फिंगर लगाने के बाद जो पॉइंट आता है उस पर हम प्रेशर डालेंगे। ये देखिए ऐसे ऐसे ये तीन फिंगर होगी, जिस व्यक्ति को प्रॉब्लम है वो ही अपनी तीन फिंगर लगाएगा, कोई दूसरा नहीं लगाएगा, क्योंकि सबके साइजेस अलग-अलग होते हैं। तो ये ऐसे हमने तीन ऐसे फिंगर ली, रिस्ट क्रीज पर ऐसे लगाया, फिर जहां ये, ये वाला पॉइंट आया, इस पॉइंट को हम ऐसे देखिए टाइट टाइट इसको प्रेशर देंगे। ये हम पाँच मिनट के लिए करेंगे, फिर हम इसको ऐसे मसाज देंगे।
फ्रेंड्स, ये वाला हमारा पॉइंट ये गैस रिलीज करेगा, पेन से हमें आराम दिलाएगा और जो नोशिया फीलिंग हो रही थी, वॉमिटिंग का लग रहा था, उससे हमें रिलीफ दिलाएगा। ये ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है। ये जब आप कहीं गाड़ी में आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं, तो उस टाइम में भी आपको ये पॉइंट बहुत काम में देगा, क्योंकि कुछ लोगों को गाड़ी में बैठते ही नोशिया फील होता है, तो इसको आप करेंगे। ये ये देखिए, ये जो मैंने ट्रीटमेंट बताया है ये आप दोनों हाथों में करेंगे। फ्रेंड्स, ये आप ट्रीटमेंट दे और फिर देखना कैसे झटपट व्यक्ति को आराम मिलेगा, तुरंत आराम मिलेगा। और देखिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, तो आप ये ज़्यादा से ज़्यादा इस इंफॉर्मेशन को लोगों तक पहुंचाओ, जिससे कि सबको उससे आराम मिले। फ्रेंड्स, गर्मी इतनी ज़्यादा है, देखिए मुझे भी स्वेटिंग हो रखी है, पसीने आ रहे हैं। मैंने फ़ैन ऑफ कर रखा है क्योंकि अगर फ़ैन में चलाती हूँ तो वो फिर वीडियो रिकॉर्डिंग में आता है, इसलिए मैंने फ़ैन ऑफ कर रखा है। तो प्लीज़ आप ये इन्फॉर्मेशन जो मैंने इतनी गर्मी में बैठ के बनाई है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि सबको आराम मिले। तो आज के लिए इतना ही। आत्मवंदन।